हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। संस्कृत की आज की क्लास में हम अनुवाद सीखेंगे। इससे पहले हमने शब्द रूप और धातु रूप पढ़ लिए थे। संस्कृत में आपके अनुवाद दो प्रकार से आते हैं। एक तो आपको हिंदी में वाक्य दिया जाता है और उसकी संस्कृत बनाने को बोलता है, या फिर वाक्य आपको संस्कृत में दिया जाएगा और उसकी हिंदी निकालने को पूछेगा। ठीक है, श्लोक की बात नहीं कर रहे, अभी सिर्फ वाक्यों की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये दो प्रकार से आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कैसे अनुवाद करेंगे। अनुवाद करने के लिए आपको कुछ पॉइंट याद रखने होंगे कि हमें अनुवाद करने के लिए क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, देखिए अनुवाद में क्या आपके दो प्रकार से सेंटेंस होते हैं। एक सेंटेंस में क्या होता है, कर्ता होगा आपका और साथ में क्रिया होगी। ठीक, केवल कर्ता होगा और क्रिया होगी। जैसे राम पढ़ता है, मैं खेलता हूँ, वह लिख रहा है, इस तरीके से। ठीक है, तो जिसमें कर्ता और क्रिया होगी वो हो जाएंगे एक। एक में क्या हुआ, कर्ता क्रिया के साथ में आपका कर्म भी दिया हुआ कि राम पुस्तक पढ़ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से वाक्य होंगे आपके दो प्रकार से। फर्स्ट सेमेस्टर में क्या है, आपके जो वाक्य है वो सिर्फ दो लकार में आने हैं। अगर हम टेंस की बात करें तो एक आपका प्रेजेंट टेंस यानी कि लट लकार जिसे वर्तमान काल बोलते हैं, और एक आपका है भूतकाल जिसे बोलेंगे पास्ट टेंस, और संस्कृत में इसको बोलते हैं लंग लकार। सिर्फ इन्हीं दो लकारों से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, इसके अलावा और किसी लकार से कोई भी वाक्य नहीं बनेगा। तो चलिए क्या क्या मैं पॉइंट ध्यान रखनी। सबसे पहले तो मैं धातु रूप का ज्ञान होना चाहिए। लट और लंग लकार के धातु रूप में आपको पढ़ा चुकी हूँ। पठति पठता, पठंती पठसी पठता, पठत पठामि पठावा पठामा, और लंग लकार में अपठत अपठताम अपठन, अपठा अपठतम अपठत, अपठम अपठाप अपठाम, इस तरीके से लंग लकार का हो जाएगा। ऐसे ही अगर हम गम धातु का देखें तो गच्छति गच्छता गच्छन्ति बना लेंगे, लिख का भी बना लेंगे, लिखति लिखता लिखन्ति। ठीक है, शब्द रूप की अगर बात करें तो हमें राम के रूप याद होने चाहिए। ठीक है, राम के। ठीक है, इससे क्या होगा, अगर हमारा कोई कर्म भी आए, जैसे पुस्तक आ गया तो पुस्तक का हम बना लेंगे आराम से। क्या बस ऊपर की दो लाइन मैंने आपको बताई थी, नपुंसक लिंग में क्या होती है, फलम फले फलानी, ऊपर की दो लाइन जो प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में फलम फले फलानी ही होता है। तो बस इतनी लाइन को ध्यान रखिए, बाकी के तो आप राम की तरह बना सकते हैं। ठीक, इसके बाद आइए पुरुष और वचन, इनका खास ख्याल रखना है कि पुरुष कितने होते हैं, तीन, प्रथम मध्यम उत्तम, और वचन कितने होते हैं, तीन, एक वचन द्विवचन बहुवचन। ठीक है, लिंग तो तीन है ही पता है, पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसक लिंग। अब ये क्यों हम बता रहे हैं, इसका मतलब ये है कि जिस पुरुष और जिस वचन का कर्ता होगा उसी पुरुष और उसी वचन की क्रिया उसके साथ में आएगी। ठीक है, जैसे प्रथम पुरुष एक वचन का कर्ता है तो प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया होगी। देखिए कैसे, जैसे आपका कर्ता है प्रथम पुरुष एक वचन का, जैसे कर्ता प्रथम पुरुष एक वचन यानी कि ये रहा सह, वह पढ़ता है तो सह मीन्स वह हो गया, पढ़ता है क्रिया इसके साथ क्या आएगी? प्रथम पुरुष एक वचन की क्या हो जाएगी? पठति। ठीक है, अगर मैं बोल दूँ तुम पढ़ते हो, लट लकार के ही बोल रहे तुम पढ़ते हो, तुम किसमें आता है? मध्यम पुरुष एक वचन में, कहाँ लिखा है तुम, ये रहा। अच्छा एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए, सह तौ ते त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम। ठीक है, सह मीन्स होता है वह, तौ मीन्स वे दोनों, ते मीन्स वे सब, त्वम मीन्स तुम, युवाम मीन्स तुम दोनों, यूयम मीन्स तुम सब, अहम मीन्स हम, आवाम मीन्स हम दोनों, वयम मीन्स हम सब। ठीक है, तो अगर तुम पढ़ता है यानी कि किसका है? मध्यम पुरुष का है और किसका? एक वचन का है, तो क्रिया भी क्या आएगी? मध्यम पुरुष के एक वचन की, यानी कि क्रिया कौन सी आएगी? पठसी। तो वाक्य क्या बन जाएगा? त्वम पठसी। ठीक है, अगर हम दोनों पढ़ते हैं तो क्या आएगा हम दोनों के लिए? आवाम। ठीक है, किसका है? उत्तम पुरुष द्विवचन का है, तो क्रिया कौन सी आएगी? उत्तम पुरुष द्विवचन की, यानी कि पठावह। ठीक है, अगर हम पढ़, हम दोनों पढ़ते थे तो यहाँ पर जो क्रिया आएगी वो आएगी तो यही इस जगह वाली, लेकिन कौन सी आएगी? लंग लकार की। ठीक है, लंग लकार यानी कि भूतकाल वाले टेंस की। ठीक है, देखिए सेंटेंस, वह पढ़ता है, तो वह की क्या हो जाएगी? सह पढ़ता है, यानी कि ये तो लट लकार का वाक्य, तो क्या आ जाएगी? पठति। समझ गए? हम पढ़ते हैं, हम यानी कि अहम, हम सिर्फ हम है, एक वचन है यहाँ पे, तो जो क्रिया आएगी वो उत्तम पुरुष की एक वचन ही आएगी, क्या आएगी? पठामी। ठीक है, बाई चांस अगर मैं यहाँ पे कर देती हम पुस्तक पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? पुस्तक पढ़ते हैं, तो पुस्तक क्या है? देखो का के साथ आ है, ये है अकारांत नपुंसक लिंग का, और अकारांत नपुंसक लिंग के मैंने आपको रूप बताए थे कैसे चलते हैं। प्रथमा विभक्ति में चलता है आपका, प्रथमा में चलता है रामा, सॉरी फलम फले फलानी। ठीक है, द्वितीया में चलता है फलम फले फलानी, तो क्या हो जाएगा? पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानी, और द्वितीय में ही पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानी। अब यहाँ पर हम रूप कैसे लगाएंगे तो उसका देखिए आप, हमने जो कारक पढ़े थे अब वो हमारे यहाँ पर काम आएंगे। ठीक है, कर्ता ने कर्म को, तो कर्म आ गया ना, पुस्तक कर्म है ना, तो क्या कौन सी विभक्ति आएगी इसमें? द्वितीया वाली। ठीक है, समझ गए। अब तो द्वितीया में क्या होता है? फलम फले फलानी होता है ना, एक ही पुस्तक तो पढ़ रहा है, तो क्या आएगा? पुस्तकम आ जाएगा। ठीक है, मान लो वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, अब देखिए पत्ते गिरते हैं, पत्ते क्या है? कर्म है ना, द्वितीय विभक्ति लगेगी, लेकिन अब सॉरी हाँ द्वितीय विभक्ति लगेगी, पत्ते में पत्ते गिर रहे हैं, लेकिन अब पत्ते हैं ना, एक वचन द्विवचन बहुवचन कई सारे पत्ते, तो क्या आ जाएगा इसके साथ? फलम फले फलानी, तो फलम आता है आपका एक वचन में, फले आता है आपका द्विवचन में, और फलानी आता है आपका बहुवचन में।
तो पत्ते के लिए क्या आएगा? पत्रम पत्रे पत्राणि। समझ गए आप लोग? पत्रम पत्रे पत्राणि, तो ये पत्राणि लगेगा वहाँ पे, ऐसे करके ये रूप लगाए जाते हैं। तो चलिए अब सेंटेंस में देखते कैसे लगेंगे। एक बार कारक देख लीजिए। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग संबंध काकी के अधिकरण में पेपर। वृक्ष से पत्ते गिरे, वृक्ष से पत्ते अलग हुए, यानी कि जो वृक्ष शब्द है इसमें कौन सी विभक्ति लगेगी अलग होने के लिए? अपादान वाली, ठीक है। तो आपका जो विभक्ति लगेगी वो किसकी लगेगी? अपादान, यानी कि पंचमी विभक्ति। तो ये आप राम के रूप से लगाएंगे, ठीक है। राम में जो भी पंचमी में आता होगा वो वृक्ष की पंचमी विभक्ति हो जाएगी। रामात तो वो हो जाएगा यहाँ पे वृक्षात, इस तरीके से। अब देखिए सेंटेंस में कैसे यूज होगा ये। पहला है वह पढ़ता है, तो वह का तो आप समझ ही गए, सह पठती हो जाएगा, ठीक है। वे दोनों पढ़ते हैं, इसका खुद बनाइए क्या बनेगा? वे दोनों यानी कि सह तौ, तौ आएगा ना, और पढ़ते हैं तो पढ़ते हैं के लिए क्या आ जाएगा? पठति पठता, ठीक है, समझ गए इन दोनों का। वे सब पढ़ते हैं तो वे सब के लिए सह तौ ते, पठति पठता पठंती, ठीक है, लग गया। तुम खेलते हो तो तुम के लिए क्या? त्वयम, खेलने की क्या होती है? क्रीड धातु होती है, और क्रीड धातु के साथ क्या लगेगा? क्रीडति क्रीडता क्रीडन्ति, ठीक है। तो क्रीडति क्रीडता क्रीडन्ति लगा दो इसके साथ। और अच्छा ये मध्यम पुरुष का है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे क्या होगा? क्रीडति क्रीडता क्रीडन्ति क्रीडसी, मध्यम में आता है ना, मध्यम में जो प्रथम एक वचन होता है वो क्या आता है? सी आता है ना, तो वहां पर आपका सी लग जाएगा, क्रीडसी। इनका आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो चलिए एक बार देखते हैं सीधे सीधे। तुम दोनों लिखते हो तो तुम दोनों के लिए क्या हो जाएगा? युवाम, लिखने की क्या होती है? लिखती लिखता लिखंती लिखसी लिखता, तो आपका द्विवचन में था आ जाएगा, ठीक है। मैं जाता हूँ तो अहम गच्छति गच्छता गच्छन्ति, प्रथम पुरुष हो गया। और मध्यम में क्या हुआ? गच्छसि गच्छता गच्छत, और उत्तम में क्या हो जाएगा? गच्छामि गच्छामा गच्छावा, ठीक है, सॉरी गच्छामि गच्छावाः गच्छामः, ठीक है। तो गच्छामि अहम है एक वचन का, तो गच्छामि एक वचन की आ जाएगी। मैं विद्यालय जाता हूँ तो अहम मीन्स मैं, विद्यालय की ओर जा रहा है ना, विद्यालय को जा रहा है, द्वितीय विभक्ति लगेगी, क्या लगेगी? विद्यालयम, ठीक है। तो विद्यालयम लग गई इसमें और गच्छामि लग गई, ठीक है। राम पुस्तक पढ़ता है तो राम का हो गया रामः, पुस्तक पढ़ रहा है ना, पुस्तक क्या है? कर्म है इसका। देखो रामा यहाँ पे करता है, इसलिए जो राम के आपको रूप लिखा है ना प्रथमा विभक्ति के, वो लगेंगे यहाँ पर। क्या लग जाएगा? रामः। पुस्तक पढ़ता है तो यानी कि पुस्तकम, और फिर ये क्या है? अब इसके साथ क्रिया कौन सी आएगी? एक वचन की आएगी, और करता है तो प्रथमा आ जाएगा, ठीक है, सॉरी प्रथम पुरुष, ठीक, अन्य पुरुष है ना ये प्रथम पुरुष। देखिए मध्यम और उत्तम में सिर्फ आपके तुम और हम वाले आते हैं, बाकी कोई नहीं आना, ठीक है। बाकी आपका वह वाला या फिर कोई नाम है तो वो आपके सारे प्रथम पुरुष में ही आएंगे, और जिनके लिए क्रिया लगेगी वो आपकी सारी प्रथम पुरुष वाली क्रिया लगेगी, ठीक है।
फिर है वृक्ष से पत्ते गिरते, अब देखिए वृक्ष से यानी कि पत्ता यहाँ पर अलग हुआ, तो वृक्ष से जो शब्द है यानी कि वृक्ष में आपकी कौन सी विभक्ति आएगी? अब यहाँ पर कर्ता पढ़िए, कर्ता ने कर्म को कर, ऐसे नहीं, कर्ता ने प्रथमा, कर्म को द्वितीया, करण से द्वारा के लिए तृतीया हो जाएगी, संप्रदान के लिए चतुर्थी, अपादान से अलग पंचमी विभक्ति। तो कौन सी विभक्ति लगेगी इसमें? पंचमी। राम के रूप आते हैं, रामा, ऐसे करके पढ़ेंगे तो राम का जो पंचमी में आएगा वो आपका रामात आएगा, इसलिए वृक्ष का क्या हो जाएगा? वृक्षात। ठीक है, पत्ते गिर रहे हैं, एक से अधिक पत्ता है, तो अब इस पत्ते में क्या होगा? नपुंसकलिंग, तो आपका जो लगेगा रूप वो क्या हो जाएगा? पत्रम एक वचन के लिए, एक पत्ते के लिए, पत्रे हो जाएगा आपका दो पत्तों के लिए, और पत्राणि शब्द हो जाएगा आपका तीन पत्तों के लिए, या तीन से अधिक पत्ते हो। ठीक है, अब देखिए जब आपके पत्ते तीन से अधिक मतलब दो से अधिक हो गए यानी कि बहुवचन में चले गए, तो क्रिया अब इनके साथ कौन सी आनी है? क्रिया अब इनके साथ आएगी बहुवचन की। अब देखो मैंने बताया ना, मध्यम और उत्तम में सिर्फ आपका तुम और हम आता है, बाकी का आपका जो भी आएगा वो प्रथम पुरुष के साथ जाएगा, इसलिए इसके साथ कौन सी क्रिया आ जाएगी? प्रथम पुरुष के बहुवचन वाली। पतति पतता पतंती, समझ गए? तो इसलिए इसके साथ पत-, पतंती लग गया है। नेक्स्ट है लड़के मैदान में खेलते हैं, इसको बनाइए। तो लड़के, लड़के, लड़के क्या है? कई सारे लड़के हैं ना, कई सारे लड़के हैं। तो देखो राम के रूप पढ़े थे ना, रामः एक वचन, रामौ द्विवचन, ठीक है, और रामः, तो बालकः, बालकौ, बालकः, कई सारे लड़के हैं ना, तो बालकः लग गया इसलिए। अब मैदान में अगर आपने पढ़ा है कर्ता, अगर आप कारक पढ़ेंगे तो अधिकरण में पे पर क्या आती है? सप्तमी विभक्ति आती है। अधिकरण में पे पर सप्तमी विभक्ति, और सप्तमी विभक्ति में अगर आपको याद है राम के रूप तो राम में लगता है। सप्तमी में क्या रूप लगता है राम का? राम में लगता है। इसलिए जब हम मैदान की संस्कृत लगाएंगे तो क्या लगाएंगे? क्रीड़ा क्षेत्र। क्रीड़ा क्षेत्र में लगा दी मैदान की, और उसमें जो रूप लगेगा वो रामे से लगेगा, क्रीड़ा क्षेत्र। और क्रीडंती, क्रीडंती क्यों लगा? क्योंकि जो कर्ता है आपका वो क्या है? बहुवचन का है, इसलिए क्रीडंती जो क्रिया लगेगी आपकी वो बहुवचन की लगेगी। ठीक है, यहाँ पर पत्तों के अकॉर्डिंग क्रिया लगी है। ठीक है, पत्ते गिरा कौन है? पत्ते गिरे हैं ना, वृक्ष तो गिरा नहीं है, इसलिए पत्ते के अकॉर्डिंग क्रिया लगी थी। मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ, तो मैं की संस्कृत क्या हो जाएगी? अहम। प्रतिदिन की प्रतिदिनम, यहाँ पे बिंदी लगेगी या फिर आप आधा माँ बना दो। प्रतिदिनम विद्यालय द्वितीय विभक्ति आ जाएगी इसमें, तो विद्यालयम। अब यहाँ पर गच्छामि क्यों आया है ये आपको समझ में आ रहा होगा कि अहम क्या है, उत्तम पुरुष एक वचन का है, तो इसके साथ क्रिया भी क्या आएगी? उत्तम पुरुष एक वचन की आएगी। अहम प्रतिदिनम विद्यालयम गच्छामि। ठीक है, अब आएंगे हम लंग लकार के रूप पर। तो लंग लकार के आपको बस ये याद होने चाहिए, अपठत अपठताम अपठन, अपठा अपठतम अपठत, अपठम अपठाव अपठाम। इतना याद है तो आप जितने भी रूप आने हैं लट और लंग के वो बना लेंगे। ठीक है, तो देखिए कैसे बनाने। वह पढ़ता है तो वह की क्या होती है? सह। अब इसके साथ कौन सा लगेगा बताओ, इनमें से कौन सा लगना है? तो इनमें से आपका प्रथम पुरुष एक वचन का लगेगा, यानी कि अपठत। समझ गए, सह अपठत। ठीक है, इसी तरीके से इनको बनाते हैं। पहला है सह अपठत हो गया। वे दोनों पढ़ते हैं तो वे दोनों के लिए क्या, वे दोनों की तौ होती है, और फिर अपठत अपठताम, तो वे दोनों के साथ क्या आ जाएगा? अपठताम। वे सब लिखते हैं तो वे सब के लिए क्या होती है? ते। लिखने की संस्कृत क्या होती है? लिखत। ठीक है, अब जो रूप यहाँ चलेगा वो क्या चलेगा? अलिखत अलिखताम अलिखन, इसलिए यहाँ इसके साथ क्या आएगा? अलिखन शब्द आएगा। ठीक है, और इतना याद रखना कि जब भी आ लग जाए आपको, आ अगर आपको सामने देखने को मिल जाए तो वो क्या होगा, वो आपके जो धातु के साथ होगा ना, वो आपका ना लंग लकार का रूप होगा। ठीक है, जैसे अलिखत अपठत अभवत, ठीक है, ऐसे करके जो भी आए आपका वो लंग लकार का होगा। राम लिखता था, तो अब इसका बनाइए क्या बनेगा, इसका आप लोग खुद बनाइए। राम के लिए क्या, रामः, और लिखता यानी कि प्रथम पुरुष एक वचन की क्रिया लगेगी, कौन सी, ये वाली। ठीक है, बनाइए अब इसका कैसे बनेगा। तुम पढ़ते थे यानी कि तुम के लिए त्वम हो जाएगा, और पढ़ने पढ़ने की क्या हो जाएगी, अपठा, क्योंकि अपठत अपठताम अपठन अपठा मध्यम पुरुष एक वचन की लगेगी ना क्रिया, तो अपठा लग जाएगी। तुम दोनों खेलते थे, मैं पढ़ता था, इसका आप लोग बनाइए खुद ही। ठीक है, इसका खुद बनाइएगा। नेक्स्ट है राम पत्र लिखता था, तो राम करता है ना, राम तो करता है एक वचन, राम हाँ पत्र, एक ही पत्र तो लिख रहा है यहाँ पर, तो पत्र के लिए क्या आ जाएगी, फलम फले फलानी, यानी कि एक वचन में क्या आता है, पत्रम, तो पत्रम लिखता था। ठीक है, तो अब प्रथम पुरुष का अगर एक वचन में पूछूं क्रिया में तो क्या होता है, अपठत, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, अलिखत। ठीक है, उसने कार्य किया, तो उसने के लिए हम क्या लगाएंगे, वह, यानी कि कोई वह है प्रथम पुरुष एक वचन, ठीक, तो वह के लिए क्या लग गई, सह, उसने के लिए सह लग गई। कार्य, कार्य द्वितीय विभक्ति लगेगी, यानी कि फलम फले फलानि, फलम एक वचन है, ठीक है, तो कार्यम, इसलिए यहाँ पे कार्यम आ गया। किया यानी कि भूतकाल की बात हो गई ना, यानी कि पास्ट टेंस की, तो क्या आएगा, अपठत। और मैंने आपको क्री धातु के रूप बहुत अच्छे से याद करवा दिए थे, लास्ट क्लास में बोला था मैंने हाईलाइट करके कि क्री धातु के अच्छे से लर्न कर लेना। तो क्री धातु का अगर आपने याद किया अच्छे से तो प्रथम पुरुष एक वचन का आपका क्या होता है, अकरोत, तो सह कार्यम अकरोत, ये वाक्य बन जाएगा। ठीक है, लड़के मैदान में खेलते थे, हाँ खेलते थे होगा यहाँ पे, सॉरी, ठीक है, खेलते थे। तो लड़के बालका बालको बालका, ठीक है, तो बालका ये बहुवचन का। मैदान में तो वही जो भी समझाया था मैंने, क्रीड़ा क्षेत्र, और इसके साथ क्रिया क्या आएगी, अक्रीडन। क्यों आ रही है, देखिए अभी जो ऊपर रूप थे अक्रीडन यहाँ से आ रही है। प्रथम पुरुष का बहुवचन क्या होता है, अपठन, तो अक्रीडन, ये इस तरीके से क्रिया बन जाएगी। वृक्ष से फल गिरा, तो वृक्ष से गिरा यानी कि वृक्षात हो जाएगी, फल है, एक ही फल गिरा है, फल नहीं, बहुत सारे फल नहीं बोला यहाँ पे, फल बोला है ना, तो फलम आ जाएगा एक फल के लिए। गिरा यानी कि पास्ट टेंस की बात हुई तो क्या होता है, पतत ही चलता है रूप, ठीक है, पत धातु होती, तो अब आपका यहाँ क्या हो जाएगा, अपठत, तो अपतत, ठीक है, ये इस तरीके से हो जाएगा आपका। नेक्स्ट देखिए संस्कृत से हिंदी में अनुवाद। देखिए इतने ही आते हैं आपके, इससे ज़्यादा टफ नहीं पूछता है लेवल, इजी लेवल ही होता है पूछने का। ये आए हुए हैं जो मैंने ये दिए हुए हैं अनुवाद, ये आए हुए हैं। यूयम पठत, अब बताओ यूयम क्या होता है, त्वम युवाम यूयम, यूयम क्या होता है, वे तुम सब, तुम सब हो गया। अब बताओ ये पठत है ना, आ तो लगा नहीं है, किसकी धातु है, लट लकार की है ना, तो अब तुम सब पढ़ने, पढ़ने की क्या होती है, तो पठत लगी हुई है यहाँ पर संस्कृत में, तो क्या हो जाएगा, तुम सब पढ़ते हो, पढ़ रहे हो, ये सब नहीं करना है, पढ़ते हो, ठीक है, ये लिख दो यहाँ पे, ठीक। अहम पठामि, इसका बनाइए खुद ही, अहम पठामि का क्या होगा बनाइए। वयम गच्छामः, तो वयम क्या होता है, अहम आवाम वयम, यानी कि हम सब, और गच्छामः यानी कि जा जाते हैं, तो बस सीधे सीधे हम सब जाते हैं, सीधे बन गया। वृक्षात फल फलम, यहाँ पे बिंदी लगनी चाहिए, वृक्षात फलम अपतत, अब बताओ वृक्षात फलम, वृक्षात यानी कि वृक्ष से, फलम यानी कि फल, अपतत गिरा, ठीक है, गिरा था या गिरा ऐसे लगाएंगे आप, क्योंकि ये पास्ट टेंस की बात है, आ लगा है ना अपतत, तो ये पास्ट की बात हो जाएगी। अहम पुस्तकम पठामि, अहम क्या होता है, मैं, पुस्तकम यानी कि पुस्तक, पठामि पढ़ता हूँ। गुरुवे नमस्कारा, तो गुरुवे नमस्कारा आपने हरि के अगर रूप पढ़े थे या गुरु के रूप मैंने जो आपको बताए थे, तो उसमें क्या था, चतुर्थी विभक्ति का रूप है ये, ठीक है। तो चतुर्थी में क्या होता है, संप्रदान के लिए या संप्रदान को, ये दोनों चीज़ें आती हैं आपकी। तो गुरु के लिए नमस्कार कर सकते हैं या गुरु को नमस्कार, गुरु को नमस्कार अच्छा लग रहा है ना सेंटेंस, तो गुरु को नमस्कार लिखेंगे, ठीक है। के लिए या को दोनों आता है, ठीक है, संप्रदान में। चलिए आगे, अगला क्या है, शिशु प्रकृतिया सरला भवति। तो ये आप ऐसे बनाइए, शिशु का शिशु हो जाएगा, प्रकृति होती है स्वभाव, किसी का स्वभाव जो होता है उसको प्रकृति बोलते हैं, ठीक है। स्वभाव से सरल का सरल ही है, भवती का मैंने आपको बताया था, भव धातु जो भू धातु होती है वो यूज किस में करते हैं, होना में, ठीक है। अब यहाँ पर भवती है यानी कि लट लकार की, तो क्या हो जाएगा, होता है।
सेवक का स्वकार्यम अकरोत तो सेवक के लिए सेवक हो जाएगी स्वकार्य यानी कि अपना कार्य, अकरोत मीन्स किया, सेंटेंस क्या बन जाएगा? सेवक ने अपना कार्य किया, ठीक है। तो ये आपके हिंदी में अनुवाद हो गए। नेक्स्ट देखिए, वृक्ष पर तीन पत्ते हैं। अब इन्होंने क्या किया, यहाँ पर पत्तों की संख्या भी लिख दी, ठीक है। तो वृक्ष पर यानी कि अगर आप देखें अधिकरण में पे पर, अधिकरण में पे पर में कौन सी विभक्ति होती है? सप्तमी विभक्ति होती है अधिकरण में पे पर में, ठीक है। सप्तमी विभक्ति में राम का रूप कौन सा होता है? एक वचन का, राम में, ठीक है। तो वृक्ष का क्या हो जाएगा? वृक्षे। समझ में आया ये? तीन, तो तीन की संस्कृत होती है त्रीणि। अगर मैं अभी मैं आपको इसके बाद आपकी गिनती ही है संस्कृत में, तो संस्कृत अभी यहाँ पर ऐसे याद कर लीजिए। तो तीन की संस्कृत होती है वो होती है त्रीणि, तो वृक्षे त्रीणि। अब तीन पत्ते आ गए ना, तो ये ना एक वचन में आएंगे ना दो वचन में, किस में आएंगे? ये बहुवचन में। और बहुवचन में पत्ते की क्या होती है संस्कृत? पत्रम पत्रे पत्राणि, तो पत्राणि हो जाएगा आपका, ठीक है। अब मैंने आपको अस धातु पढ़ाई थी ना, अस धातु में बताया था है के लिए प्रयोग किया जाता है अस धातु का, ठीक है। तो अस धातु का जब प्रयोग करेंगे तो अब यहाँ पर अस धातु का जो बहुवचन होगा प्रथमा विभक्ति का, वो क्या होता है? अस्ति स्तः संति। तो आपका इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा? संति, ठीक है। समझ में आ गई ये बात। नेक्स्ट है, वह विद्यालय से आता है, तो वह विद्यालय से यानी कि वह की हो जाएगी सह, विद्यालय से अलग हुआ ना, तो विद्यालय में क्या होगी? पंचमी विभक्ति, अपादान से अलग, ठीक है। तो पंचमी विभक्ति हो जाएगी यानी कि विद्यालयात, क्योंकि राम का क्या होता है? रामात, राम का रामात, तो विद्यालय का विद्यालयात। आता है, आने की संस्कृत होती है आगच्छति। अब आप कहेंगे इसमें आ है, तो देखिए जब केवल अगच्छत लिखा हो तो ये आपका जाएगा किसमें? ये आपका जाएगा लंग लकार में, लेकिन आगच्छति लिखा है तो ये आपका आने की संस्कृत है, ठीक है। राम के पास दो फूल हैं, तो राम के पास, ठीक है, तो यहाँ पर जो राम है ना, राम में लगेगी द्वितीय विभक्ति यानी कि रामम, ठीक है। देखो जब भी निकषा शब्द आता है ना, तो निकषा शब्द के कारण जो कर्ता होता है उसमें आपकी द्वितीय विभक्ति लग जाती है, ठीक है। ये आपका डिटेल में थर्ड सेमेस्टर में ये सारे की ऐसे ये क्यों लगती है, अभी सिर्फ इतना याद रखिए आपकी निकषा, समया ये आ जाए शब्द, तो इन शब्द के कारण जो कर्ता होता है उसमें द्वितीय विभक्ति लगती है। तो राम का द्वितीय में रूप क्या होता है? रामम। देखो इसमें बहुवचन तो लगना ही नहीं है ना द्विवचन लगना है, क्योंकि देखो राम तो एक ही है ना, तो एक वचन का ही लगेगा, लेकिन कौन सा वाला लगेगा? प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी में से कौन सा लगेगा? तो वो निकषा के कारण इसमें द्वितीय वाला लगेगा, ठीक है। तो रामम के पास की संस्कृत होती है निकसा या समीप या ऐसे करके, ठीक है। तो निकसा दो की संस्कृत होती है दोए, ठीक है। ये सब अभी आपको मैं बताऊंगी गिनती में। एक की संस्कृत एकहा होती है, दो की द्वय होती है, तीन की त्रीण होती है, ठीक है। तो द्वय हो जाएगी। अब फूल की संस्कृत क्या होगी? तो फूल को हम पुष्प बोलते हैं। और अगर हम दो फूल की बात करें तो देखिए एक फूल का क्या बनेगा, फल से याद रखो। फल का क्या था, एक वचन में फलम था, द्विवचन में क्या था, फले था। अगर पुष्प का बनाएंगे एक वचन में पुष्पम बन जाएगा, द्विवचन में पुष्पे बन जाएगा। और यहाँ पर कितने हैं, दो हैं, इसलिए हमें क्या लगाना पड़ेगा, पुष्पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। पुष्पे, पुष्पे लग गया। अस धातु के अगर आपको रूप याद हैं तो अस धातु के मैंने रूप क्या बताए थे, अस्ति स्तः सन्ति, अस्ति स्तः सन्ति। तो देखिए अस्ति जो था आपका, अस्ति था एक वचन में, स्तः था द्विवचन में, संति था बहुवचन में। यहाँ पर दो फूल हैं इसलिए क्या आएगा, आप लोग खुद ही बताइए, द्विवचन का आएगा या बहुवचन का आएगा, द्विवचन का आएगा, क्या, स्तः, ठीक है। तुम कहाँ रहते हो, तो तुम, तुम के लिए क्या, त्वयं कहाँ की संस्कृत होती है, कुत्र। देखिए इसमें जो नए नए शब्द आ रहे हैं ना संस्कृत के, उनको आप लिख लीजिए। जैसे आ, कुत्र क्या हो गया, मतलब कुत्र की हिंदी क्या होती है, या आने की संस्कृत क्या होती है। तो ये जो अलग आए हैं ना, इनको एक साइड में ऐसे नोट कर लीजिए, ठीक है। तो कुत्र हो जाएगा। और रहने की संस्कृत होती है वस धातु होती है वस, ठीक है, धातु होती है वस। अब इसके रूप अगर आप बनाएंगे तो बनाइए पठति से, पठति वसति, पठता वसता, पठंती वसंती, पठसी वससी। तो तुम के लिए क्या लगेगी, वससी लग जाएगी, ठीक है। तुम दोनों संस्कृत पढ़ते हो, ठीक है, तो इसका आप लोग खुद ही बनाइए, तुम दोनों संस्कृत पढ़ते हो, इसका आप बना लेंगे आराम से संस्कृत में। राम रामपुर में रहता है, तो राम रामपुर में रहता है, इसका क्या हो जाएगा, राम के लिए रामः, अधिकरण में पे पर, तो राम में, रामपुर में कौन सी लगेगी संस्कृत, रामपुर में सप्तमी रूप लगेगा इसका, कौन सा, सप्तमी वाला, ठीक है, रामपुरे। और देखिए राम करता है ना, तो क्रिया इसके अकॉर्डिंग कौन सी आएगी, वसति, पठति वसति, पठति वसति, ठीक है। ये कुछ मैं आपको रूप दे रही हूँ, इनका आप अनुवाद करना, ठीक है, संस्कृत में इनका करके देखिए। इन सभी का जो भी आज मैंने पढ़ाया है उन्हीं में से दिया है, ठीक है, आप आसानी से इनका कर लेंगे। और ऐसे ही अनुवाद आता है आपका, सीधे सीधे पूछता है तुम पढ़ते हो, तुम जाते हो, बस यही आपसे पूछा जाता है, ठीक है। थोड़ा बहुत में आपको कर्म भी साथ में दे देता है, जैसे संस्कृत हो गया या और भी कुछ हो गया तो। और ये वृक्ष वाला तो बहुत अच्छे से तैयार कर लेना, ये वृक्ष वाला काफ़ी बार पूछा जाता है, बस कभी फल कर देता है, कभी पत्ते कर देता है, ठीक है। वृक्ष वाला हमेशा पूछा जाता है, और कभी दो कर देगा, कभी तीन कर देगा, बस यहाँ पर ये अंतर हो जाता है, ठीक है। आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट आपका गिनती का बचा हुआ है, और इसके बाद आपका एक और है जिसमें शायद शिक्षण विधियाँ वगैरह है बस, और उसके बाद आपका सिलेबस ख़त्म है, ठीक है, संस्कृत का।
और जो श्लोक रह गए हैं वो मैं एक एक करके जो इम्पोर्टेंट होंगे वो आपको करवा दूंगी, ठीक। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.